SSC CGL 2023 और 2024 ये दोनों SSC CGL बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, specially for the common set of aspirants. जो लोग ये वीडियो देख रहे हो, जो लोग cgl 2023 में tier 1 में डिस्क्वालीफाई हो गए हो तो 2024 में जा रहे हो, और जो लोग cgl 2023 में tier 1 में क्वालिफाइड हुए 2023 का tier 2 में जा रहे हो, जो इस महीने का 24-25 तक है, उन लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो पहले मैं बात करूंगा 2024 को लेके और बाद में वीडियो में बात करूंगा 2023 का प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी लेके। कुछ कुछ पॉइंट्स जो है वो आप लोगों को जानना चाहिए before going into tier 2। तो अगर ऐसी चीज़ तुम देखने में इंटरेस्टेड हो, देखना चाहते हो, ये एग्जाम दे रहे हो, तो ये वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, और मैं नीचे में टाइम स्टैम्प दे दूंगा कौन, कौन सी टाइम तक 2024 है, उसके बाद से 2023 है, तो पूरा टाइम स्टैम्प में ही आप जंप कर सकते हो if you are not interested in 2024 और 2023। तो पहली बात आता है जो 2024 में मैं जो लास्ट पॉइंट बता रहा था कि 2023 में बहुत ज़्यादा कट ऑफ गया हुआ है tier 1 का, 150 प्लस कट ऑफ गया है फॉर you are. तो for next year we are seeing around 165 plus cut off for UR, और the questions getting pretty difficult. अगर questions difficult आ जाए तो cut off कम जाएगा, cut off कम जाएगा, और अगर cut off कम जाएगा तो कुछ चांसेस रहता है बहुत सारे लोगों का। लेकिन ये भी पॉइंट है कि अगर क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है तो भी मुश्किल हो जाता है नंबर लेने के लिए। ना एक और नोटिस आया हुआ है स्टाफ सिलेक्शन के ऑफिस में, जो वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम करवाने के लिए टेंडर वेंडर मांग रहे हैं, कैसे कैसे हम करेंगे, इतने इतने ज़्यादा ज़्यादा एप्लीकेंट्स है तो कैसे और भी मेथडिकल करेंगे। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि N R A C T होने वाला है, ये होने वाला है। तो मेरा जो मुझे जितना लगता है कोई सी ई टी वी ई टी कुछ नहीं होगा, ठीक है, कुछ नहीं होगा, cgl ही होगा, क्योंकि नेक्स्ट साल है इलेक्शंस और इलेक्शंस के पहले ही इतना बड़ा डिसीजंस, डिसीजन ये गवर्नमेंट नहीं लेगा। इलेक्शन में अगर जीत जाता है इस बार तो हो सकता है बहुत कुछ, लेकिन इलेक्शन के पहले ये सारे डिसीजंस नहीं लेने वाले ये लोग, तो cgl में ही कंसंट्रेट करो, नंबर 1। नंबर 2 है स्ट्रैटेजी और बुक्स के बारे में तो बात करेंगे, तो पहली बात आएगा बुक्स, और बुक्स के बाद अगर हम करेंगे ही तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो बुक्स रहता है, मैं बार बार इस चैनल के ज़रिए बोलता रहता हूँ, अग्रवाल EXAMCART। इन लोगों का बुक्स का मैं दिखा देता हूँ। ये जो है, ये जो बुक है, ये है जनरल इंग्लिश और वर्बल रीजनिंग का बुक। इंग्लिश में बाइलिंगुअल में है, इंग्लिश जिन लोगों का हिंदी में बहुत अच्छे हो, इंग्लिश में नहीं हो तो ये बुक से आप कर सकते हो। ये भी बाइलिंगुअल में है रीजनिंग का, तो जिन लोगों का भी कोई भी मुश्किल हो सकता है नॉन वर्बल, जैसे वर्बल रीजनिंग जैसे कोडिंग वोडिंग हो गया, और नॉन वर्बल में जैसे फिगर विगर हो गया, ये सारे का बुक इन लोगों के पास है।
और ये जो बुक है इसके बारे में जितना कम बात करेंगे, जितना ज़्यादा बात करेंगे उतना ही कम है। क्वांटिटेटिव का ये जो बुक मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था मैथ्स, और मैथ्स में मैं किरण से पढ़ता था, लेकिन मैं ये बोलना चाहता हूँ, मैं पहले वीडियो में भी बोल चुका हूँ, किरण से भी बहुत अच्छा बुक है, क्योंकि अभी जो standard deviation, frequency distribution, mean median mode, probability, permutation combination सब जो आ रहा है अभी, वो सब पहले आता नहीं था, था आ, आता नहीं था tier 2 में। तो अभी जो आ रहा है उसके लिए this book is the best for you. मैं बार बार ये बता रहा हूँ, ये जो लिंक्स है इस बुक का लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, फर्स्ट कमेंट में मैं दे दूंगा। इस लिंक से जाओ, एक बार खरीदो। एग्जाम अभी भी बहुत देर है 2024 का, खरीद के पढ़ना स्टार्ट करो। I am very sure you will be very much help, help by this books, क्योंकि यहाँ पे यूजफुल एग्जाम्पल्स करके भी बहुत कुछ रहता है। प्रीवियस ईयर का कोई डिफिकल्ट सम है, घुमा फिरा के दिया हुआ है, हाइट एंड डिस्टेंस का है, ट्रिगोनोमेट्री का है, अलजेब्रा का है, अरिथमेटिक का है, सब चीज़ का एक कंप्रीहेंसिव सोल्यूशन दिया हुआ है। तो book links are in the description and in the first comment, ज़रूर जाओ खरीद के पढ़ो। Books are very important for CGL 2024 preparation. और है वैकेंसीज, strategy. वैकेंसीज और strategy के बारे में मैं लास्ट वीडियो में बात कर चुका था। इस वीडियो में कुछ और पॉइंट्स बताऊंगा जो लास्ट वीडियो नहीं देखो, इस वीडियो के देखने के बाद आई बटन में मैं दे देता हूँ, इस टाइम स्टैम्प में 4 मिनट कुछ सेकंड्स में आके देख लेना। तो वैकेंसीज के बारे में अगर बात करूंगा तो बहुत सारे लोग बताते रहते हैं कि सर इस साल आईटीआई का कितना वैकेंसी आएगा, जीएसटी का कितना आएगा 24 में। <clears throat> तो हम लोग जो देखेंगे 4600 ग्रेड पे में मैक्सिमम जिन लोगों का वैकेंसी रहेगा वो फिर से सीएसएस में ही रहेगा, जीएसटी में रहेगा, और ज़्यादातर वैकेंसीज जो है 2800 ग्रेड पे पे आ जाएगा, जहाँ पे सीएजी और सीजीडीए में आएगा। सीजीडीए 2 साल से लोग ले नहीं ले रहा है और सीएजी इस साल लोग लिया हुआ है। तो ये दोनों डिपार्टमेंट में 22 में लिया हुआ है और ये 22 में भी नहीं लिया है। तो सीजीडीए और सीएजी में ज़्यादातर वैकेंसीज आने वाला है। तो ये सब मिला के मैं सोच रहा हूँ कि करीबन 9000 वैकेंसीज रहेगा इन cgl 2024। लेकिन 9000 के लिए कंपटीशन भी बहुत हाई रहेगा। तो 165 is the minimum you should target to achieve something score, क्योंकि फाइनल में 340 प्लस आपको लाना ही पड़ेगा in the final stages. Vacancies ये है, आईटीआई इंस्पेक्टर जो जैसे रहता है करीबन 50 टोटल रहता है, 50-60, उसमें से 27-28 कोलकाता में रहता है। तो कोलकाता में जिन लोगों को आईटीआई चाहिए होगा 27-28 में ही तुम लोगों को आना है, वरना नहीं मिलेगा। This is the fact. अब आएगा अगर strategy में, तो strategy में तो बहुत चैनल में बहुत कुछ बताता रहता है, 45 मिनट, 46 मिनट, 50 मिनट का भी strategy है। मैं सिर्फ एक बात बोलूँगा, स्ट्रेंथ्स और वीकनेस देख लो और वीकनेस को अपना स्ट्रेंथ्स बनाते चलो। नंबर 1 ये है।
नंबर टू क्या है? मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट अब जितना दोगे उतना अच्छा है, द मोर द मेरियर, ये बात याद में रख दो। मॉक टेस्ट में द मोर द मेरियर, क्योंकि हर एक मॉक टेस्ट में हर एक क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करोगे, अटेम्प्ट करना पड़ेगा हर क्वेश्चन, गलत करोगे, गलती से सीखोगे सोल्यूशन से, फिर, फिर से एक मॉक टेस्ट दोगे, फिर से गलत करोगे, फिर सीखोगे। अभी आप tier 1 के लिए ही सिर्फ मॉक टेस्ट दे, देते रहो, जी के वी के सब कुछ पढ़ते रहो, फिर जब टाइम आएगा तब tier 2 के लिए पढ़ना। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जीएस। ये बात ज़रूर याद रखना कि जीएस का प्रिपरेशन तुम लोग tier 1 में जैसे लोगे वही तुम लोगों को tier 2 में चला जाएगा। तो इस टाइम है जीएस का प्रिपरेशन लेने का टाइम है ये। जीके और जीएस बहुत अच्छे से जिनका है, जीके, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स, यही चार ठो है मेनली। ये जीए जिसका बहुत अच्छा बन जाएगा तो उसको वैसे ही एक फोर फ्रंट मिल जाएगा। और जीएस पढ़ने का स्ट्रेटजी जो है, एक टॉपिक पढ़ना होता है, उसके साथ उसी का ही एमसीक्यू सॉल्व करना होता है पीछे में, और देखना होता है कितना हम लोग याद कर पा रहे हैं और कितना ये याद नहीं कर पा रहे। जो याद नहीं कर पा रहे उसका कोई स्ट्रैटेजी लेके आना होता है। तो ऐसे करके आप प्रिपेयर करते रहो। Make sure to keep the target at least 165 plus for UR, at least 155 plus for OBC EWS and at least 135 plus for SC ST. ये है 2024 का सिनारियो। अब अगर बढ़ेंगे उसके पर बढ़ने से पहले made for SSC का इंस्टा फेसबुक टेली लिंक नीचे फ्लैश हो रहा है, ज़रूर जाओ, कम्युनिटी बहुत अच्छा बिल्ड हुआ है, वहाँ पे जाके अपना क्वेरीज पूछो, डाउट्स पूछो, कोई भी डॉक्यूमेंट्स है मैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। एंड नंबर 2 है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर देना। अब 2023 के बारे में बात करेंगे, ठीक है ना। 2023 अगर हम बात अगर हम 2023 के बारे में अभी आप बात करें तो एक पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जो तुम लोगों को जानना है, जो भी लोग tier 2 के लिए जा रहे हो फॉर 2023, वो पॉइंट क्या है कि हम लोग क्या कंपटीशन देखने वाले हैं इस साल 2023 tier 2 में, क्योंकि 2023 tier 1 में ज़्यादातर लोग रिजेक्टेड हो गए एंड सिर्फ अराउंड 71,114 लोग सिलेक्टेड हुए हैं। उसमें से नौकरी कितने को मिलेगा? 8,800। तो we are counting around one is to eight, ठीक है। तो वन इज टू एट अगर हम जाएंगे तो टोटल में तो वन इज टू एट नहीं होगा, टोटल में पकड़ लेता हूँ डबल ओ डबल ओ सब कुछ मिला के 10,000 लोग हुआ है, पकड़ लेता हूँ, और 8800 है, तो हम लोग कितना देख रहे हैं, वन इज टू नाइन के करीब देख लेते हैं। तो 9 लोगों में एक लोगों को मिल जाएगा। तो इस साल tier 2 उतना ज़्यादा एलिमिनेटिव नहीं होगा जितना पहले होता था। तो हम लोगों को क्या देखना है कि अगर हम जनरल से है तो 340 is our target for 4600 grade pay post और 325 फॉर एनी पोस्ट।
एनी पोस्ट अट्ठाईस सौ, बयालीस सौ, चौबीस सौ, three twenty five, three twenty के अंदर ख़त्म हो जाएगा। नाउ बाकी सब ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए वही देख लो आप, three, three twenty two three thirty और एस सी एस टी के लिए three ten to three twenty five, ये हो जाएगा कट ऑफ। ना ये जो tier 2 होने वाला है, ये tier 2 होने वाला है वन इस टू नाइन करके वैकेंसी में रिक्रूटेड होने वाला है। मतलब अगर आपका क्वेश्चन, अगर आप, हम, मतलब हम लोग अभी, अ, एज्यूम कर सकते हैं tier 2 का क्वेश्चन उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा, उतना ज़्यादा नहीं होगा, बट जो जो डिफिकल्ट पार्ट रहेगा वो है रीजनिंग और जीएस, क्योंकि ज़्यादातर बीटेक वाले लोग या मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से लोग बहुत ज़्यादा नौकरी मिल जा रहा था। तो मैंने सुना है कि स्टाफ सिलेक्शन ने ये डिसीजन लिया हुआ है कि tier 2 में मैथ्स उतना हार्ड नहीं देगा, बल्कि रीजनिंग और जीएस ज़्यादातर हार्ड कर देगा, क्योंकि सब, सब जैसे लोगों का, सब डिपार्टमेंट के लोगों का, सब बैकग्राउंड के लोगों का ये दोनों सब्जेक्ट रहता होगा, और ये दोनों सब्जेक्ट अगर हम लोग डिफिकल्ट करते हैं तो करीबन, अ, सेम टाइप का इवैल्यूएशन होगा for every shift. Now reasoning और जीएस, रीजनिंग में data sufficiency is very important, इससे होगा या इससे होगा या इससे होगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट। और जीएस में कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब जो पॉलिटी बोलते हैं, पह-, जो लोग आईसीएसई सीबीएसई बोर्ड में पढ़े हुए, पढ़े उन लोगों का पॉलिटिकल साइंस है, पॉलिटी है, कॉन्स्टिट्यूशन और आर्टिकल्स, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, और पॉलिसीज भी ले लो, सरकार का नया नया क्या क्या पॉलिसीज आ रहा है। ये 3-4 पॉइंट अगर अच्छे से आपको आ जाए तो यहाँ पे 10 से 12 मुझे लगता है सही हो जाएगा। और साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में भी अगर 2-3 अगर सही हो जाता है तो 13-14 हो गया। और रीजनिंग में अगर ये सब सही रहे तो वी कैन होप कि you can go beyond 320 plus. अब ये भी देखना होगा कि बहुत सारे वैकेंसी इस साल बढ़ेगा नहीं, क्योंकि जिन लोगों को टीए मिलेगा उन लोगों को पहले साल में या 22 में, अ, सीएजी मिल गया है या सीजीडीए मिल गया है तो टीए तो ज्वाइन नहीं करेगा। जिन लोगों को घर पे टीए मिला है, बाहर में सीएजी ज्वाइन, सीएजी अकाउंटेंट या ऑडिटर मिला है, वो भी शायद ज्वाइन नहीं करेगा, लेकिन उसके ऊपर डिपेंडेंट है वो। लेकिन ज़्यादातर पोस्ट यहाँ पे खाली रहेगा और ये चला जाएगा करीबन cgl 2024 तो नहीं 5 में चला जाएगा। और cgl 2024 में जो आ रहा है वो 22 का वैकेंसीज भी आ रहा है। तो सब कुछ मिला के ये एक ट्रैक बनता ही रहेगा, रिवर्सिबल ट्रैक, और पूरा 8800 फिलअप कभी नहीं होगा। तो मैंने जैसे पहले मैं बताया था one is to nine, one is to nine नहीं होगा, वन इज टू फाइव पकड़ के ही चलो, ए, अ, सॉरी, वन इज टू फिफ्टीन पकड़ के ही चलो कि 15 में एक लोग है, फिर भी कंपटीशन बहुत कम है, क्योंकि tier 2 में हम लोगों को ऐसा ऐसा भी देखने को मिला है, 30 में से एक लोग, 50 में से एक लोगों को सिलेक्ट किया हुआ है। मेरे टाइम में 50 में से एक लोग सिलेक्टेड होते हैं, अभी tier 2 में फिफ्टीन इज टू वन में रेशियो में जाएंगे। तो आई एज्यूमिंग, आई एम एज्यूमिंग कि अभी आप लोग मॉक टेस्ट एक के बाद एक दे रहे हो, full length mock test for 2 hours, फुल लेंथ मॉक टेस्ट दे रहे हो। बुक्स में मैंने पहले भी बताया था, अगर किसी का कोई भी डाउट आ रहा है अभी भी वक्त है, अग्रवाल EXAMCART का बुक, ये जो क्वांटिटेटिव में अगर किसी का भी डाउट है, quantitative is a very important book for your tier 2। मैं बार-बार यही बताता रहता हूँ। क्यों मैं बताता रहता हूँ? क्योंकि मुझे नहीं, मैं, मुझे, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा जो भी व्यूअर्स है, जो भी मुझे प्यार करते हैं, इस चैनल से जुड़े हुए हैं, उन लोगों का फाइनल स्टेजेस में जाके कोई भी दिक्कत आ जाए नंबर्स लेने में, क्योंकि हम लोगों को टारगेट करना पड़ेगा फुल मार्क्स 90 90 90 90 90 120, तो वहाँ पे 300 हो गया। फिर जीएमएम हो गया, हमें 20 30 40 जितना मिलेगा उतना मुझे सिलेक्शन मिलेगा। तो ultimately GS will give me the 4600 grade pay post, but बाकी मुझे ये तीनों सेक्शन से ही मिलना पड़ेगा। तो क्वांटी में statistics, frequency distribution, probability, mean median mode, standard deviation, सब कुछ यहाँ पे बहुत अच्छा बढ़िया तरीके से है। ये हो गया रीजनिंग और इंग्लिश, ये सब ये एक एक बुक है। एक एक बुक अगर आप चैप्टर वाइज किसी का फिगर में चैप्टर में मुश्किल हो रहा है तो फिगर यहाँ से कर लो, किसी का डेटा सफिशिएंसी में मुश्किल हो रहा है यहाँ से कर लो। Verbal reasoning, non verbal reasoning, general English, quantitative, सबका बहुत ही अच्छा एक बुक दिया हुआ है। तो ये book links are in the description. अभी जाओ, अभी भी टाइम है, खरीद के पढ़ो, पढ़ के रोज दो-दो घंटे करके मॉक टेस्ट दो। और कंप्यूटर पढ़ना मत भूलना, क्योंकि कंप्यूटर में बहुत सारे लोग रिजेक्टेड हो जाते हैं। कंप्यूटर पढ़ो ऑनलाइन से। और इसको छोड़ के भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है टाइपिंग। टाइपिंग टेस्ट आप प्रैक्टिस कर रहे हो कि नहीं? बहुत सारे लोग मुझे बताता रहता था कि टाइपिंग टेस्ट नहीं हो रहा है, कहाँ से वही वेबसाइट कहाँ से मिलूँ। तो एक बहुत ही अच्छा वेबसाइट के एक बंदे है, भारत से ही है, वो मुझे कांटेक्ट किया हुआ था। तो मेरा कुछ एक रेफरल लिंक दिया हुआ है, जो भी है उसमें दस पैसा बीस पैसा ऐसा करके मुझे कुछ मिलता है, उतना ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन वो साइट बहुत अच्छा है, तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। अगर कोई भी उस साइट से जाते हो, फ्री मॉक टेस्ट एक सीरीज़ है पाँच ठो, वहाँ पे आप टाइपिंग टेस्ट करो, फिर वो ख़त्म हो जाए तो वहाँ पे शायद मॉड्यूल फिफ्टी नाइन रुपीज़ है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, इसमें से भी आप पहली बार में बहुत ज़्यादा डिस्काउंट है। फिर मेरा जो रेफरल लिंक है उसमें से आप जाओगे फिर से डिस्काउंट मिलेगा, तो अल्टीमेटली बीस तीस रुपये में मिल जाएगा आपको बीस तीस मॉक टेस्ट। तो बीस तीस मॉक टेस्ट अगर आप हर रोज़ एक टाइपिंग करते हो तो आपका टाइपिंग स्पीड बहुत आ जाएगा। याद रखना कि सब कुछ में अच्छा होना है इस साल, वरना नौकरी ही नहीं मिलेगा। सब अच्छा मिले लेकिन टाइपिंग में फेल कर गए कोई नौकरी नहीं है। सब अच्छा मिले कंप्यूटर में फेल कर गए कोई नौकरी नहीं है। 4600 ग्रेड पे पोस्ट यहाँ पे जितने भी है इस साल, जीएसटी, एएसओ, जो भी है, जितना जिस, जिसका जितना वैकेंसीज है सब सीपीटी पोस्ट है, तो कंप्यूटर में तुम्हें पास करना ही पड़ेगा। फिर आता है एस टी ए, डी ए तो है नहीं, एस टी एस टी ए में सब चला जाएगा जिसका C P T cut off clear नहीं होगा। फिर आता है टी ए, इधर you are playing in the 4600 zone और डायरेक्ट इन द 2800 जोन, 2400 जोन। बीच में से ज़्यादा वैकेंसी है नहीं, क्योंकि ज़्यादातर लोग जिसका मार्क्स हाई रहेगा, कंप्यूटर में कट ऑफ नहीं क्लियर होगा, वो 4200 में आ जाएगा। तो I hope this point has been made very very clear to you. अगर कोई और भी डाउट है इस वीडियो के नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताओ। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मेरा नाम है प्रत्यय गांगुली, मैं दो बार cgl क्वालिफाई कर चुका हूँ 14-16 में, अभी होम पोस्टिंग में हूँ, मैं खुद टीए में काम कर चुका हूँ 1.5 साल, अभी सीएजी में अकाउंटेंट में हूँ। धीरे धीरे जो पैटर्न बदलता रह रहा है वो मैं आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करता हूँ। अगर हेल्प हो रहा है तो ज़रूर ये वीडियो लाइक कर देना, और ये बात ज़रूर याद रखना कि 2023 में सब कुछ में अच्छा आना है, वरना फिर से रिजेक्शन, फिर से फ्रस्ट्रेशन, फिर से ह्यूमिलिएशन, बहुत सारा कुछ होता है। I don't want all of you people, I love all of you, I don't want any of you to face this facts. इसीलिए मेहनत करो अभी, ताकि पूरी ज़िंदगी आराम में रह सको। If you have any doubts, queries, नीचे कमेंट में बताओ। वीडियो अच्छा लगे लाइक करो। Made for SSC का इंस्टा, फेसबुक, टेली वहाँ पे जाके फॉलो करो। कोई भी क्वेरीज है पूछो। वीडियो अच्छा लगे लाइक करो, बुरा लगे डिसलाइक करो, बताना भूल गया। चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बने रहना। मिलते हैं इन द नेक्स्ट वीडियो में guys. Until then keep on preparing very hard. The D day is coming very near. All the best to you guys. See you in the next video.